चलिए दोस्तों, Photoshop के अगले पार्ट में हम देखने वाले हैं Crop Tool. और Crop Tool के साथ में आप जैसे ही देखोगे तो यहाँ पे आपको मुख्य चार टूल मिलेंगे। जैसे कि देखिए Crop Tool, अब इसकी शॉर्टकट की जो है सी है। जैसे ही आप सी प्रेस करेंगे तो यहाँ पे Crop Tool में जो सिलेक्शन है वो आ जाएगा, यानी कि Crop Tool आपका सेलेक्ट हो जाएगा और आप आसानी से उसमें काम कर सकते हैं। Crop Tool का अलग अलग प्रकार से उपयोग देखेंगे। फिर उसके बाद देखिए Perspective Crop Tool है, फिर Slice टूल है और Slice Select Tool है। तो इन चारों टूल को हम विस्तार से जानने वाले हैं। तो इसके लिए हमारे पास में एक इमेज ओपन होना बहुत ज़रूरी है। तो इमेज हम ओपन कर लेते हैं। खाली जगह में डबल क्लिक कर दीजिए या फिर कंट्रोल ओ या फिर फाइल मेनू में जाकर आप जो है ओपन पर क्लिक कर सकते हैं। तो हम जो है यहाँ पे हमारे द्वारा जो डाउनलोड की गई इमेज है उसको हम ओपन कर लेते हैं। चलिए यहाँ पे हमारे पास में ये इमेज है। अब इस इमेज में हम चाहते हैं कुछ पर्टिकुलर एरिया को क्रॉप करना। जैसे मान लीजिए इतना भाग हम जो है क्रॉप करना चाहते हैं, तो हम कहाँ जाएंगे, सी प्रेस करेंगे तो Crop Tool सेलेक्ट हो जाएगा और यहाँ से हम जो है पर्टिकुलर एरिया को इस प्रकार मार्क्यू टूल जैसे सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, इस प्रकार हमने क्या कर लिए, सेलेक्ट कर लिए। ठीक है, अब देखिए सेलेक्ट करे हैं तो आउटसाइड का जो एरिया है वो हो गया है, देखो आ, मतलब लाइट उसका कम हो गया है और ये जो है देखिए हाईलाइट होकर दिख रहा है, मतलब जो एरिया हमारा सेलेक्ट वाला है वो हाईलाइट होकर दिख रहा है। उसके चारों कॉर्नर में देखिए छोटा बड़ा करने का ये देखिए ये जो है एक प्रकार से ट्रांसफॉर्म टाइप का जो टूल है वो आ गया है। यदि हम ऊपर ले जाना चाहते हैं देखिए ऊपर भी ले जा सकते हैं, जितना भाग हमको ऊपर नीचे करना है ये हम कर सकते हैं। यदि हम देखिए ये तो ऊपर नीचे ले जाने और लेफ्ट राइट ले जाने की बात हुई। अगर ये हम कॉर्नर में जाते हैं और कॉर्नर में जाते हैं देखिए ट्रांसफॉर्म जैसे ही रोटेट का देखिए एक ऑप्शन आ गया एरो, तो इसको हम घुमाएंगे तो भी देखिए ये घूम रहा है। मतलब इमेज हमारी जो है देखिए इस प्रकार Crop Tool को सेलेक्ट करने के पश्चात हम इमेज को घुमा भी सकते हैं। अब हम जैसे सिंपल है, सिंपल में अगर देखिए इस प्रकार इतना सेलेक्ट कर और एंटर कर देते हैं तो हमारी इमेज उतनी ही बचती है जितने भाग हमने सेलेक्ट रखे थे, बाकी की इमेज हमारी गायब हो चुकी है। तो Crop Tool का मतलब क्या है, कभी-कभी हमको अनावश्यक एरिया नहीं चाहिए होता है इमेज का, तो हम जितना एरिया चाहिए उतना एरिया को हम जो है सेलेक्ट कर लेते हैं और कीबोर्ड से एंटर की प्रेस कर देंगे, तो हमारी जो इमेज है वो उतनी ही बच जाती है जितनी हमको चाहिए। अब देखिए हम एक और चीज़ चाहते हैं, यदि हमने सेलेक्ट करे हैं और इसको हम जो चाहते हैं रोटेट करना, जैसे देखिए इस प्रकार रोटेट करना चाहते हैं, तो अब एंटर की प्रेस करते हैं तो देखिए रोटेट में आ रही इमेज, मतलब बाकी की इमेज हट गई है आउटसाइड की और जो बची है वो भी रोटेट में आ रही है। ठीक है, ये तो बा, बात हो गई किसकी, हम अपनी इच्छा अनुसार सेलेक्ट कर रहे हैं। यदि हम चाहते हैं कि हम जो है इसमें निश्चित साइज़ में इसको लाएं, जैसे Crop Tool है, तो Crop Tool जैसे सेलेक्ट करें तो ऑप्शन बार में हमको क्या मिल रहा है, ऑप्शन मिल रहा है, मतलब बहुत सारे इससे रिलेटेड। तो यहाँ रेशो दिया है, ठीक है, और कितना चाहिए वो यहाँ पे देखिए बाकायदा साइज़ भी दिया है। जैसे आप देखिए हाँ, ओरिजिनल रेशो में काटना चाहते हैं वन पॉइंट वन रेशो वन में, यानी कि चौकोर बॉक्स बनना चाहिए, वन रेशो फाइव में आठ दस के हिसाब से, फाइव सेवन के हिसाब से, टू थ्री और सिक्सटीन नाइन यानी कि मॉनिटर के साइज़ में काटना चाहते हैं, फ्रंट इमेज, इस प्रकार से देखिए बहुत सारे प्रीसेट दिए हैं। अब इनमें से हमको चाहिए तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अब देखिए, ये देखिए अपने आप ले लिया। अब इसको इधर उधर करने का काम वो हमारा होता है, यानी कि हमने जो साइज़ सेलेक्ट करे हैं वो साइज़ उसने खुद ना खुद ब खुद जो है इस प्रकार सेलेक्ट रख लिया। यदि हम इसको छोटा बड़ा करना चाहें, ऊपर नीचे करना चाहें, वो हमारी मर्जी है, परंतु जब भी हम इसको क्या करेंगे, एंटर करेंगे तो वन रेशो वन में आएगा। ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा किसमें, Crop Tool में, क्योंकि देखिए हाइट और विड्थ दोनों बराबर रहेगी। यदि हम चाहते हैं इसको वन रेशो वन नहीं, फोर रेशो फाइव, तो फोर रेशो फाइव में कर सकते हैं और इसको हम जो है बड़ा छोटा फिर कर सकते हैं कि हमको कितना भाग चाहिए इमेज का, जो कि चार और पाँच, यानी कि चार इंच और पाँच इंच, यानी कि जो विड्थ रहेगी चार इंच रहेगी और हाइट रहेगी पाँच इंच रहेगी, इस प्रकार आ जाएगा। इसके अलावा हम चाहते हैं कि ये फाइव सेवन में आए, देखिए फाइव सेवन का रेशो उनने पकड़ लिया। अब इनमें से कोई भी साइज़ हमको नहीं चाहिए तो हम रेशो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम जो है अपना इच्छा अनुसार हाइट और विड्थ निर्धारित कर सकते हैं। उसको स्विच भी कर सकते हैं इस प्रकार, देखिए लैंडस्केप और पोर्ट्रेट में करना तो इस प्रकार हम स्विच भी कर सकते हैं। यदि हम अपनी इच्छा अनुसार क्रॉप करना चाहते हैं तो हमने पहले ही करके देख चुके हैं। अब उसकी उसी स्थिति में वापस आने के लिए हमको क्या करना है, जो साइज़ सेलेक्ट है उसको हमको क्लियर करना होता है, तो क्लियर कर देंगे आप। अब, अब आप जो है इसको बाहर स्केप बटन दबा दीजिए। स्केप दबाने से क्या होगा, सिलेक्शन वाला जो एरिया है वो हट जाएगा। अब हम फिर से इसको अपनी इच्छा अनुसार इस प्रकार सेलेक्ट कर सकते हैं और कीबोर्ड से एंटर की प्रेस कर सकते हैं। तो ये हो गया नॉर्मल जो इमेज थी उसका छोटा भाग बन जाएगा, मतलब हमने कोई भी साइज़ यहाँ पे डिफाइन नहीं किए हैं। तो आपको Crop Tool के अंतर्गत देखिए प्रीसेट समझ में आ गए, न्यू क्रॉप प्रीसेट भी आप बना सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार, यानी कि जैसे आप बार बार कोई काम करते हो, आप इमेज पासपोर्ट बना रहे, पासपोर्ट की इमेज का जो एक इमेज का जो प्रीसेट है वो क्या होना चाहिए, तो उसको आप यहाँ डिफाइन करके क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, बनाए गए प्रीसेट को डिलीट भी कर सकते हैं यदि बना है तो, अभी बनाए नहीं है, ये प्री डिफाइन वाले आपके बने नहीं मिलेंगे यहाँ पे। ठीक है, मतलब डिलीट नहीं होंगे, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो देखिए हमने जो है Crop Tool यानी कि जो पहला ऑप्शन है वो हमने देख लिए हैं, यानी कि Crop Tool जिसके अंतर्गत हमने फ्री सेट जो फिक्स्ड साइज़ थे उसके अनुसार भी देख लिए और अपनी इच्छा अनुसार हम यहाँ डिफाइन भी कर सकते हैं। जैसे हमको चाहिए पाँच सौ पी एक्स और यहाँ हम लिख देते हैं चार सौ पी एक्स, है ना, इस प्रकार चाहिए। तो देखिए आप जो है वो साइज़ को सिलेक्ट कर लिया उनने और इस साइज़ को हम जो है जैसे हमको इमेज छोट मतलब कम जगह का लाना है इमेज, तो हम इस प्रकार इसको छोटा भी कर सकते हैं कि इमेज कितनी लाना है उस प्रकार से इमेज को रोटेट करना है नहीं करना है वो हमारे ऊपर है, ऐसे कॉर्नर में ले जाकर हम रोटेट कर सकते हैं और कीबोर्ड से एंटर की प्रेस कर सकते हैं। ठीक है, जैसे हम एंटर की प्रेस करेंगे तो हमारा इमेज जो है मतलब उतना भाग हमारा आ जाएगा। ठीक है, रोटेट होकर। ठीक, ये चीज़ हम कर सकते हैं। अब यहाँ हम जो है इसको क्लियर कर देते हैं साइज़ को, ताकि हम प्री डिफाइंड साइज़ के अनुसार नहीं, हमारी इच्छा अनुसार यहाँ पे क्रॉप कर सकें। अब ये तो बात हो गई इमेज को एक रेक्टेंगल में क्रॉप करने की। रेक्टेंगल मतलब रेक्टेंगल सर्कल, जो मतलब रेक्टेंगल या एक प्रकार से हम बोले चौकोर में ही काटने की एक जो है मेथड हमने देख ली है। पर हमको कभी-कभी चाहिए होता है कि हम इच्छा अनुसार क्रॉप करें। जैसे देखिए हम यहाँ दूसरा ऑप्शन जो है, यहाँ दूसरे ऑप्शन के बारे में बात करें तो इसका नाम है perspective tool, perspective crop tool. तो जैसे हम यहाँ क्लिक करें, यहाँ क्लिक करें, इस प्रकार क्लिक करें और इस प्रकार, ये चार ऑप्शन हो गए। और अब हम कर देते हैं एंटर। तो देखिए इस प्रकार से हम जो है इमेज को इस, बनाना चाहते हैं, क्रॉप करना चाहते हैं, तो हम दूसरा ऑप्शन उपयोग करेंगे जिसका नाम है Perspective Crop Tool, ठीक है। और यहाँ पे आपको प्रीसेट नहीं मिलेंगे, यहाँ आपको हाइट, विड्थ और हाइट का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ से आप जो है विड्थ और हाइट निर्धारित कर सकते हैं। और दूसरा रेजोल्यूशन भी, रेजोल्यूशन आपको पता है पिक्चर की क्वालिटी, यानी कि 72 से लेकर 300 तक आप यहाँ पे निर्धारित कर सकते हैं। और जो कंप्लीट फ्रंट इमेज लेना है तो फ्रंट इमेज बराबर का साइज़ देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया। फ्रंट इमेज मतलब जो इमेज आपको दिख रही है उसका साइज़ यहाँ देखिए पिक्सल में दिख गया और रेजोल्यूशन भी दिख गया है। उसके साइज़ का आपको काटना है तो आप डायरेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए ये देखिए इस प्रकार आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए मतलब जैसे क्रॉप टूल हम करते हैं वैसे Perspective Crop Tool को भी हम जो है इस प्रकार जितना भी भाग हम सेलेक्ट करेंगे वो ऑटोमेटिक इस हाइट और विड्थ में डिवाइड कर देगा। अगर हाइट कम भी है तो वो खींच के बड़ा कर देगा। देखिए खींच के बड़ा किया उनने, ये देखिए इस प्रकार से देखिए यहाँ पे। अब हम जो है इसमें देखिए और चीज़ें मतलब देख सकते हैं। तो जो नेक्स्ट टूल है इसके अंतर्गत पर्सपेक्टिव में आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ आपको जो है क्या करना है, आप चाहते हो कि अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पे सेलेक्ट करें, ठीक है। तो क्या करना है आपको, सिंपल मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, पूरी इमेज ले आता हूँ, ये क्लियर कर देता हूँ। यहाँ से देखिए क्लियर हो जाता है साइज़। अब आप देखिए इसको किस आकार में काटना चाहते हैं इसको, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखिए मैं एंटर कर देता हूँ तो देखिए यहाँ देखिए इस इमेज को उनने इस प्रकार ले आया है। देखिए ये इमेज खिंची खिंची लग रही है, तो इसको मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ। अब चलते हैं हम तीसरे टूल। तीसरा टूल मतलब Slice टूल। तो Slice टूल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके साथ में slice select tool, select tool भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे Slice टूल के बारे में हम बात करेंगे। Slice का मतलब होता है इमेज के टुकड़े करना। जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा इमेज हम जो है वेबसाइट में उपयोग करते हैं, वेब पेजेस में उपयोग करते हैं, और वेब पेज में जब इमेज लोड होती है तो काफ़ी टाइम लगता है यदि बड़ी इमेज है तो। तो उसी समस्या से बचने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे इंटरनेट स्लो है या फिर इंटरनेट स्लो भी नहीं है तो भी एक इमेज जो है काफ़ी देरी से लोड होगी अगर उस इमेज को हमने मतलब उसके साइज़ को मेंटेन नहीं रखा तो। तो उसी समस्या को हल करने के लिए इस टूल का उपयोग किया जाता है जिसका नाम है Slice Slice टूल, और उसी का अपग्रेडेड जो है Slice Select Tool. तो हम सबसे पहले Slice टूल देखेंगे। मान लीजिए ये इमेज है, इस इमेज की अगर बात करूँ और इसमें मैं जाऊँ, देखिए फाइल मेनू में आपको देखने को मिलेगा सेव, सेव एस, सेव फॉर वेब यहीं पे मिलता था पुराने वर्जन में, पर आप सेव फॉर वेब यानी कि इंटरनेट के लिए अगर आपको इमेज को सेव करना है तो देखिए एक्सपोर्ट, और एक्सपोर्ट में आप जाओगे तो देखिए सेव फॉर वेब, जिसकी शॉर्टकट की है तीनों की, यानी कि कंट्रोल आल्ट शिफ्ट और उसके साथ एस, कंट्रोल आल्ट शिफ्ट और एस। और यदि अदर फॉर्मेट में एक्सपोर्ट करना है तो वो भी मैं बताऊंगा आपको। सेव फॉर वेब जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आएगा। इस डायलॉग बॉक्स में आप ध्यान से देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ 435, मतलब ये इमेज कितने साइज़ की है देखिए, जीआईएफ साइज़ की तो है, मतलब जीआईएफ प्रकार की हो रही है एक्सपोर्ट, परंतु ये देखिए 2.34 MB, मतलब ढाई एम बी, ढाई एम बी की ये इमेज आपको देखने मिलेगी और वेब पेज में लोड होने के लिए समय लेगी 435 सेकंड। इसका मतलब है कि ये 60 सेकंड का एक मिनट होता है, तो आप समझ जाइए सात, छः सात मिनट में लोड होगी। तो इतनी देर में लोड होगी तो इसका मतलब है कि हमारा वेब पेज या वेबसाइट हमारी बहुत बेकार होगी, क्योंकि जब इतनी देर में लोड होगी तो यूज़र है, यूज़र इससे भाग जाएगा। तो यहाँ समस्या यही हो रही ना कि देखिए ये इमेज आपकी बहुत बड़ी है, जब हम इसको सेव कर देंगे यहाँ से, तो सेव कर देंगे तो ये इमेज इतने साइज़ की है और इतने देर में लोड होगी। तो हम इस समस्या को हल करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ तीसरे टूल में जाएंगे, Slice टूल में, और Slice टूल में इसके कुछ टुकड़े बनाएंगे। टुकड़े कैसे बनाएंगे, देखिए ये देखिए Slice आ गया। अब यहाँ देखिए सेलेक्ट करना चालू रखिए आप, जैसे ऊपर का भाग आपने इतना सेलेक्ट कर लिए, ठीक है, उसके भाग उसके बाद आपने इसको जो है देखिए नेविगेशन, कोई वेबसाइट की बात करें तो वेबसाइट में आपको देखिए हेडर देखने को मिलता है, फिर नेविगेशन देखने को मिलता है। नेविगेशन के बाद आप देखिए यहाँ पे आपको साइड लेफ्ट साइड बार देखने को मिलता है। फिर आप देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, यहाँ आपको नीचे स्टेटस देखने को मिलता है, मतलब अबाउट का सेक्शन मिलता है। और यहाँ क्या मिलता है आपको बॉडी, और बॉडी में भी आपको क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे राइट में कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अभी देखिए ये हमारी जो इमेज है कितने भागों में बढ़ गई है, देखिए आप ऊपर देखिए 1 2 3 4 5 6 भागों में। अब इसके अलावा नेविगेशन के लिए आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे मैं जो है नेविगेशन के लिए होम पेज कर देता हूँ, ठीक है, मतलब यहाँ नेविगेशन भी बांट देता हूँ मैं, ठीक है। इस प्रकार से क्या करते हैं हम नेविगेशन कर देते हैं। यहाँ से भी आप जो है इसको डायरेक्ट खींच सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ से हम जो है इसको नेविगेशन इस प्रकार चौकोर बॉक्स बना देते हैं, ठीक। कितने नेविगेशन होगा, 1 2 3 4 5, होम पेज हो जाएगा, फिर उसके बाद अबाउट हो जाएगा, कॉन्टैक्ट हो, कॉन्टैक्ट हो जाएगा, गैलरी हो जाएगी और अन्य चीज़ें सर्विसेज वगैरह हो जाएगी। तो यहाँ देखिए इतनी, मतलब एक इमेज जो इतनी बड़ी थी उसको हमने छोटे-छोटे पार्ट में यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए। अब इसको हम करते हैं एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट कैसे करेंगे, एक्सपोर्ट, और एक्सपोर्ट करने के बाद देखिए सेव फॉर वेब, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस आल्ट प्लस शिफ्ट, ठीक। इसको हम एक्सपोर्ट करेंगे।
अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ देखिए जी I F जो कि ढाई एम बी की थी, अब देखिए बत्तीस के बी की हो गई है। बत्तीस के बी की जो कि सात सेकंड में लोड हो जाएगी। तो अभी भी हमारा जो है साइज़ क्या है, काफ़ी बड़ा है, फिर भी वो इमेज से काफ़ी अच्छा है। अब यहाँ देखिए, यहाँ जी I F, अगर जी I F नहीं भी आ रहा तो आप जी I F select कर लीजिए यहाँ से, ठीक है। और उसके बाद आप जो है से सेव करिए इसको। सेव करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स आएगा। डायलॉग बॉक्स में आप जो है यहाँ पे मैं कर देता हूँ वेब के नाम से, और इसके अंदर हम सेव कर देते हैं। हाँ देखिए यहाँ देखिए फाइल का नाम हमको देना है और फॉर्मेट में देखिए एच टी एम एल और इमेज दोनों टाइप का ये सेव होगा। तो हम कर देते हैं वेब पेज के नाम से, वेब पेज, और इसको कर देते हैं सेव। ठीक, सेव हो गया। अब ये इमेज इतनी बड़ी दिख रही है। अब हम चलते हैं हमारे डॉक्यूमेंट में जहां हमने इसको सेव करे हैं, डिज़ाइन। डिज़ाइन में चलते हैं वेब, देखिए वेब, और ये वेब पेज नाम से आ गया। और यहाँ हम देखिए वेब पेज को ओपन करते हैं, तो वेब पेज को ओपन करेंगे तो वो इमेज हमारी देखिए यहाँ पे दिख रही है। ये देखिए दिख रही है, ये देखिए छोटा कर लेते हैं इसको थोड़ा, ठीक है। अब देखिए नीचे भी कर रहे थे इमेज दिख रही, लेफ्ट राइट में कर रहे थे इमेज दिख रही। तो ये इमेज देखिए फटाक से लोड हो गई है, इसका मतलब बहुत आसानी से आ, समय कम लगा है। तो समय इसलिए कम लगा है क्योंकि एक इमेज की हमने देखिए यहाँ पे बारह टुकड़े कर दिए थे। बारह टुकड़े देखिए, ये देखिए बारह टुकड़े हो गए, ये देखिए। इस कारण जो इमेज है जल्दी जल्दी लोड हुई। जो बड़ा एरिया है उसको भी हम छोटा कर सकते हैं, ठीक है, कायदे से। तो ये इमेज को मतलब जल्दी लोड कराने के लिए वेब पेज में Slice टूल का उपयोग किया जाता है। अब देखिए वेब पेज में वेब पेज बनता कैसे एच टी एम एल से, ये भी आपको पता होगा, ठीक है। अगर एच टी एम एल नहीं पढ़े हैं तो एच टी एम एल का वीडियो आप देख सकते हैं। इसके बाद भी मैं एच टी एम एल के और ट्यूटोरियल लेके आने वाला हूँ, उसको भी आप देखेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। तो मैं यहाँ एच टी एम एल के देखिए इमेज तो आपने देख लिए, वेब पेज भी आपने देख लिए, पर वेब पेज बना कैसे, यहाँ ओपन विथ करेंगे राइट क्लिक करके, और यहाँ नोटपैड या अन्य कोई जो है उसमें ओपन करेंगे। चलिए मैं पहले यहाँ पे आपको नोटपैड ओपन करता हूँ और फाइल मेनू में जाके हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद हम कहाँ जाते हैं, डिज़ाइन में जाते हैं, वेब में जाते हैं और यहाँ टेक्स्ट की जगह ऑल डॉक्यूमेंट करके वेब ओपन। अब देखिए ध्यान से, ध्यान से देखिए यहाँ पे जो इमेज थी, मतलब जो Slice टूल के माध्यम से हमने बनाए हैं, वो इमेज देखिए यहाँ पे H T M L code में कन्वर्ट हो चुकी है। देखिए कंप्लीट रूप से आप देख सकते हैं एच टी एम एल कोड में। अब जो भी इमेज आई है देखिए I M G S R C से यहाँ इमेज ले ली गई है। देखिए ये देखिए इमेज टू थ्री फोर फाइव सिक्स बारह इमेज तक आप देख सकते हैं, ठीक। और बीच में टेबल आप देखेंगे, टी डी और टी आर जो है वो टेबल के पार्ट्स है। तो आप इस वेब पेज को कैसे बना पाए आसानी से, ये भी आपको देखने मिलेगा किसके माध्यम से, Slice टूल के माध्यम से। तो ये आपको समझ में आया होगा। आपको एच टी एम एल में ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, आपको सिर्फ जो इमेज है उसके टुकड़े सिलेक्ट कैसे किए गए, उसको एक्सपोर्ट कैसे किया गया, एक्सपोर्ट सेव फॉर वेब, उसके बाद उसको सेव करने के बाद हमने रन कराया है। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए यहाँ जो नेक्स्ट टूल है, मतलब नेक्स्ट टूल देखते हैं हम, जिसका नाम है Slice Select Tool, जिसकी शॉर्टकट की सी है, मतलब चारों की सी है।
अब इनको हम जो है चाहे तो जो पॉइंट है उसको मतलब पकड़ के हम जो है यहाँ वहाँ देखिए कहीं कहीं मतलब हम जो है एडजस्ट कर सकते हैं, मतलब जो भी हमने सेलेक्ट किए है उसको इधर उधर ले जा सकते हैं। ठीक, ये देखिए मतलब छोटा बड़ा कर सकते हैं या फिर उसको मेंटेन कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए हम ये तो हो गया हमारा पहले से सेलेक्ट वाला, हम उसको मैनेज भी कर सकते हैं, पर इसमें फ़ायदा क्या होता है कि हम एक वेब एक इमेज को बहुत अधिक भागों में बांट सकते हैं। तो यहाँ देखिए डिवाइड ऑप्शन बार में आप देखेंगे तो डिवाइड नाम से एक ऑप्शन आता है जिसको क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए डिवाइड हॉरिजॉन्टली और डिवाइड वर्टिकली, मतलब रो और कॉलम की बात हो रही है। तो रो रो और कॉलम में हम बांट देते हैं दस और नीचे भी बांट देते हैं दस, ठीक है, दस दस यानी कि दस रो दस कॉलम में। परंतु आपको ध्यान देना होगा जी ये सारी चीज़ें आपको हटाना पड़ेगा। तो मैं इसको कर देता हूँ कंट्रोल जेड, क्योंकि हम जो है शुरुआती उसमें ले आते हैं। ठीक, चलिए अब करते हैं, ये हमने क्लिक करे और ये डिवाइड पर क्लिक करे। ठीक, और डिवाइड पर क्लिक करने के बाद हॉरिजॉन्टल में दस और वर्टिकल में भी दस, देखिए ओके करें तो देखिए दस रो और दस कॉलम में यानी कि टोटल मिलाकर सौ भागों में आपकी इमेज बढ़ चुकी है, क्योंकि टेन इंटू टेन यानी कि हंड्रेड हो जाएगा। तो ये देखिए सौ भागों में आपकी इमेज बढ़ चुकी है। जो इमेज कितनी देर में लोड हो रही है, सात सेकंड में, वो इमेज अब देखना आप कितनी देर में लोड होगी। तो हम जाते हैं फाइल में और यहाँ एक्सपोर्ट में, एक्सपोर्ट में जाने के बाद सेव फॉर वेब में, और आप देखिए यहाँ से जैसी इमेज आई है तो देखिए अब छः सेकंड में लोड हो रही है, मतलब जो इमेज बटी हुई भाग है देखिए छब्बीस के बी की है और ये जो है देखिए यहाँ पे सिक्स सेकंड में यहाँ पे लोड हो रही है, मतलब छप्पन के बी पर सेकंड। और यदि ज़्यादा स्पीड है तो जल्दी लोड होगी। तो आपको जी I F देखना है यहाँ पे जी I F है कि नहीं, और सेव करना है। सेव करने के बाद आप फिर से जो है उसको आ, उसी नाम से कर सकते हैं, या फिर आप देखिए यहाँ वेब पेज वन नाम से आप दे सकते हैं, वेब पेज वन नाम से आप दे सकते हैं और आप कर देते हैं सेव। सेव करेंगे और सेव करने के बाद आप देखेंगे उसी में जाता हूँ मैं, और ये देखिए अब ये जो है ब्राउज़र चेंज हो गया है। चलिए मैं ब्राउज़र यहाँ पे open with Google Chrome, Google Chrome में ओपन करते हैं। देखिए यहाँ इमेज जो है कितनी जल्दी लोड हुई है और इसकी इमेजेस देखेंगे हम तो उसी में आ गई है। देखिए जो इमेज वाला फोल्डर है उसी में सारी इमेज आ गई है, जो इमेज वन से लेकर हंड्रेड तक थी। देखिए ये हंड्रेड वाली इमेज है, यानी कि बारह इमेज पहले से थी और हंड्रेड इमेज बाद में बाद में आ गई। तो यहाँ पे देखिए वन ट्वेल्व, यहाँ पे एक सौ बारह इमेज आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए दोनों टूल आपको समझ में आए, मतलब इसका उपयोग क्या है वो तो आपको समझ में आ गया होगा। Slice टूल और Slice सेलेक्ट ये वेब पेज के लिए उपयोग होते हैं। अब इसका भी तो कोड बना होगा, मतलब इसका भी एक वेब पेज बना होगा। तो वेब पेज में हम देखे हैं नोटपैड, तो नोटपैड में आप देखिए इसका भी वेब पेज बना है जिसमें हंड्रेड इमेज तक देखिए यहाँ पे वेब पेज बन गया होगा। देखिए हंड्रेड इमेज ये दिख रहा है।
अब ये वेब पेज के बारे में बाद में बताऊंगा जब मैं HTML पढ़ाऊंगा। तो वेब पेज आपको आसानी से बनाना है तो आप किसकी सहायता से, अब इसके लिए मतलब मैं एक वेब पेज का स्ट्रक्चर भी बनाऊंगा और उसको हम जो है Slice टूल के माध्यम से उसको एक्सपोर्ट फॉर वेब भी करेंगे। ये आगे हम टास्क में देखेंगे, जब हम टास्क हल करेंगे ना, जैसे इनविटेशन कार्ड, विजिटिंग कार्ड या अन्य जो भी फ्लैग्स है, बैनर है, होर्डिंग्स है और अन्य जो चीज़ें हैं जैसे लोगो है, सारी चीज़ें हम बनाना देखेंगे आगे, तो हम उसमें और इसको विस्तार से जानने वाले हैं। तो अभी आपको देखिए मैंने Crop Tool बताया, Crop Tool किसके लिए यूज़ होता है, इसकी सहायता से हम पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाना देखेंगे आगे आने वाले जो भी पार्ट्स है उसमें। Perspective Crop Tool अपनी इच्छा अनुसार क्रॉप करने के लिए, Slice और Slice select tool web pages के लिए उपयोग होता है। तो ये चारों टूल आपको समझ में आ गए होंगे। फिर भी इनमें अगर किसी प्रकार का डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बेझिझक बता दीजिए, ठीक है। तो मैं उसको आगे आने वाले पार्ट्स में आपके जो प्रॉब्लम्स है उसको ज़रूर सॉल्व करूँगा।